हाय गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube Channel पे। तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप सभी नए लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ट्रेडिंग से रिलेटेड वीडियो लेके आता रहता हूं और ट्रेडिंग को ईजी वे में समझाने की कोशिश करता हूं, जिससे आप लोग भी प्रॉफिटेबल हो सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने दो लेवल लगा के रखा हुआ है, आप देख सकते हो, ट्रेंड लाइन एक हॉरिजॉन्टल लाइन, उसी के बीच में अभी मार्केट है। बड़े टाइम फ्रेम पे हम चेक करते रहेंगे अभी। तो अभी नीचे ट्रेंड लाइन के पीछे गैप है, लेकिन दूसरे चार्ट पे चलते हैं। बड़े टाइम फ्रेम पे चेक करने के बाद ही फिर ट्रेड करेंगे, ठीक ना। यहाँ अभी डाउन ट्रेंड मुझे दिख रहा है, एक टेललेस कैंडल भी दिख रही है और दो ट्रेड मैंने डाउन डायरेक्शन की ले ली है, क्योंकि मुझे लगता है कि डाउन ट्रेंड भी है और एक अच्छी खासी पिछली टेललेस कैंडल और रेड कैंडल के बीच में एक ही, मतलब इतने सारे रेड कैंडल के बीच में एक ही आपको ग्रीन कैंडल दिख रही होगी, देख सकते हो। और ये टेललेस कैंडल लास्ट वाली, उसके 50% से मेरे अकॉर्डिंग इस कैंडल की क्लोजिंग होनी चाहिए।
मम्मी अमर बर्तन माजा का भाई?
तो देखते हैं क्या होता है, फिर आपको बताते हैं। और मेरे अकॉर्डिंग अभी देखो, अभी कैंडल ऊपर जा रही है, लेकिन पाँच मिनट टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग वो नीचे आके क्लोज होगी। इसकी वजह से मैंने डाउन डायरेक्शन की ट्रेड ली हुई है, क्योंकि यहाँ पे ट्रेंड आप देख सकते हो सीधे सीधे एक मिनट में भी डाउन है और पाँच मिनट में तो डाउन है ही। मेरी बैटरी लो हो गई है, तो ज़्यादा ट्रेड नहीं करेंगे और जल्द से जल्द ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। तो देख सकते हो आखिरी सेकंड पे आ रही है, लेकिन वो पाँच मिनट में मेरे अकॉर्डिंग वो फिफ्टी परसेंट को क्रॉस नहीं कर पाएगी किसी भी कीमत पे। देखते हैं बाकी। हाँ, मार्केट है, हंड्रेड परसेंट कुछ भी नहीं है। तो देख सकते हो अभी सेवेंटी टू प्रॉफिट है, अभी दो मिनट अभी बाकी है ट्रेड में विन होने में। तो क्योंकि मैंने टाइम फ्रेम बढ़ा के लिया था ट्रेड, एक मिनट का ट्रेड नहीं लिया था। तो अभी दस डॉलर का ट्रेड है। मेरे अकॉर्डिंग उस टेललेस कैंडल के नीचे ही इसकी क्लोजिंग होनी चाहिए, यानी पाँच मिनट के अकॉर्डिंग ये कैंडल रेड बननी चाहिए मेरे अकॉर्डिंग। देखते हैं बाकी तो, इसलिए मैंने दस डॉलर का ट्रेड लिया और, और अच्छी एंट्री भी मिल सकती थी, लेकिन थोड़ा जल्दबाजी हो गया, कोई इशू नहीं है। आप बड़े टाइम फ्रेम पे ऐसे देख के आप कर सकते हो, जिसका ट्रेंड हो उसी के साथ कोशिश करो ज़्यादा से ज़्यादा जाने की, क्योंकि एक मिनट और पाँच मिनट टाइम फ्रेम के ट्रेंड में थोड़ा फ़र्क होता है। पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लॉन्ग टाइम से देखो कि नीचे गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, तो फिर मैक्सिमम ट्रेड कोशिश करो उसी उसी डायरेक्शन में करने की जिसका पाँच मिनट टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग ट्रेंड हो, ठीक ना। देखो उसमें भी ट्रेड लॉस होंगे, लेकिन आपको मनी मैनेजमेंट प्रॉपर करना होगा, सब सारी चीज़ें वही रहेंगी, ठीक ना। चलो देखते हैं अभी, अभी तो फिफ्टी परसेंट पे जा चुकी है कैंडल। एक मिनट में देखो अभी क्या दिख रहा है, बाहर की कैंडल दिखने लगी, लेकिन देखते हैं टाइम अलग अलग टाइम फ्रेम पे।
देखो अभी थोड़ा बहुत रिजेक्शन आ रहा है वन डबल जीरो के लेवल से, देखते हैं बाकी। हम्म मेरे अकॉर्डिंग वो पाँच मिनट का वो फिफ्टी परसेंट वही देख के मैंने लिया था, तो लास्ट टाइम तक आनी चाहिए, उसके नीचे ही क्लोजिंग होनी चाहिए ट्रेंड के अकॉर्डिंग, फाइव मिनट की टेललेस कैंडल के अकॉर्डिंग। कहीं भी आपको पाँच मिनट टाइम फ्रेम पे अच्छी खासी अच्छा खासा ट्रेंड आपको दिख रहा है और अच्छी खासी टेललेस कैंडल दिख जाती है तो फिर आप ट्रेड कर सकते हो। देखो लास्ट टाइम पे आ रही है, उसके नीचे क्लोजिंग होनी चाहिए, बाकी देखते हैं। एक मिनट टाइम फ्रेम मैंने खोला हुआ है, अभी एक मिनट हमारे ट्रेड में बचा है तो देखते हैं। और रेड कैंडल आ चुकी है तो वेट करते हैं। अभी काफ़ी ऊपर निकल गई कैंडल, देखते हैं क्या होता है। दस डॉलर का ट्रेड मैंने लिया है डाउन डायरेक्शन में, वही पाँच मिनट की टेललेस कैंडल को देख के फिर से पाँच मिनट टाइम फ्रेम पे चलते हैं, देखते हैं। अभी ट्रेंड डाउन है तो लास्ट टाइम पे भी आ सकती है, कुछ कहा नहीं जा सकता, वेट करते हैं। और इस तरह से आप बड़े टाइम फ्रेम पे ट्रेंड देख के और जहाँ स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग कैंडल हो तो फिर आप सेम डायरेक्शन में कर सकते हो। जब कैंडल पीछे आए थोड़ा सा तो उसी ट्रेंड के साथ में उसी में बड़े टाइम फ्रेम के ट्रेंड पे देख के कर सकते हो, इजी विन हो, हो जाएगा, क्योंकि मैंने देखा है बहुत सारे ट्रेड ऐसे विन होते हैं अपने। बाकी ज़्यादा बहुत ज़्यादा लेवल और प्राइस एक्शन ये सब बहुत ज़्यादा मत देखो भाई, <laughs> बहुत फेल हो रहा है। हाँ देख सकते हो लास्ट टाइम पे कैंडल पाँच मिनट के अकॉर्डिंग, अगर जो हमने एक मिनट का ट्रेड लिया होता तो लॉस हो जाता, लेकिन पाँच मिनट टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग बड़े टाइम फ्रेम पे हमने ट्रेड किया तो ट्रेड विन हो गया। सेवेंटी टू के आसपास प्रॉफिट था, अभी देखते हैं नाइनटीन ये हो गया, एटी टू हो गया, तो वेट करते हैं अभी और हंड्रेड लगाने की कोशिश करेंगे। यहाँ अभी भी स्ट्रॉन्ग कैंडल तो दिख रही है, देखते हैं। चलो मैंने डाउन के लिए लास्ट टाइम पे लगा दिया, उसका रीज़न है कि एक स्ट्रॉन्ग कैंडल है और क्या नाम है, एक मिनट में पाँच मिनट में देखोगे तो हैमर टाइप है, ऊपर से प्रेशर है सेलर का अभी भी, तो नीचे अभी भी जा सकती है मार्केट, ठीक ना। और अपने पास विनिंग अमाउंट है तो रिस्क तभी मैं ले रहा हूँ, नहीं तो हर कैंडल पे ट्रेड मैं नहीं करता, ठीक ना। तो वेट करते हैं, देखते हैं। और आपको भी मैं बोलूँगा यूट्यूब का कोडिंग वाला वीडियो देख देख के आप खुद के उस पर मत ट्रेड करो, ज़्यादा ज़्यादा रिस्क मत लो, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। चलो ये ट्रेड मैंने एक ही मिनट का लिया था तो ये ट्रेड अपना लॉस हो गया, कोई इशू नहीं है, वेट करते हैं। तो थोड़ी ऊपर जाएगी तो एमटीजी मैं कोशिश करूँगा इसी चार्ट पे लेने की, वेट करते हैं। अभी कुछ और रिएक्शन वगैरह कुछ देखना पड़ेगा, गैप डाउन किया है और ऊपर लास्ट टाइम पे मैं एंट्री ले रहा हूँ भाई डाउन के लिए ही। उसका रीज़न है कि गैप डाउन किया, जब बायर ने अपनी कैंडल बनाई थी तो गैप डाउन करने की ज़रूरत भी नहीं थी। और ऊपर आप देखोगे तो इवनिंग स्टार की तरह कैंडल भी बनी है और पिछली वाली कैंडल ग्रीन से पिछली वाली स्ट्रॉन्ग भी है, तो फिफ्टी परसेंट से उसको फिफ्टी परसेंट किसी भी स्ट्रॉन्ग कैंडल का फिफ्टी परसेंट एक माइनर सा लेवल होता है, तो उसके नीचे ही क्लोजिंग होनी चाहिए। अभी देखते हैं बाकी क्या होता है। आ, मेरे अकॉर्डिंग तो उसके नीचे एक ही मिनट का टाइम, भले मैंने पाँच मिनट का चार्ट खोला है लेकिन आ, मन ट्रेड अपना एक ही मिनट का है। <coughs> सॉरी गाइस, चलो ट्रेड अपना ये भी विन हो गया। अब देख लेते हैं एटी सिक्स हो गया है, तो अभी थोड़ा सा रिस्की लग रहा है, लेकिन दूसरे चार्ट पे देखते हैं फिर, जहाँ कुछ खास ऐसे ट्रेंड टाइप कुछ मिला वहीं पे करेंगे। चलो ये ट्रेंड लाइन पे आ चुकी है, यहाँ पे हम ट्रेड करने वाले हैं। वेट करते हैं पाँच मिनट टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग। चलो मैंने आपके लिए लास्ट टाइम पे एंट्री लिए, देख सकते हो थर्टी टू सेकंड के आसपास आपके लिए, और वो पाँच मिनट का जो ट्रेंड लाइन पहले से लगा के रखा हुआ था मैंने, उसी पे मैंने लिया है। बाकी देखते हैं, देखते हैं स्ट्रॉन्ग कैंडल है तो वो क्रॉस भी कर सकती है और ट्रेंड यहाँ पे वो नीचे we complete कर सकती है। वेट करते हैं, ये ट्रेड अपना लॉस होगा तो पाँच मिनट टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग कॉमन लेवल पे लगा के मैं एम टी जी अप साइड की ही लूँगा और वीक पे मारने की कोशिश करूँगा। हाँ देखते हैं बाकी। चलो ये एक मिनट टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग था तो ट्रेड अपना लॉस हो गया। अब ये कैंडल खींच के नीचे आएगी अगर जो पाँच मिनट टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग जो हॉरिजॉन्टल मैंने कॉमन लेवल लिया है ना, तो उसके नीचे मुझे एंट्री मिली तो मैं एमटीजी कोशिश करूंगा अप साइड की लेने की। हालांकि ट्रेंड डाउन है तो we complete करने आ सकती है, लेकिन थोड़ा बहुत भी वीक छोड़ेगी तो अपना विन हो सकता है। तो यहाँ से एक बार और सपोर्ट लिया था, तो मैं यहाँ पे लास्ट टाइम पे एंट्री लेना चाहूँगा। चलो ले लेता हूँ मैं। हाँ एमटीजी ले लिया है मैंने। मेरे अकॉर्डिंग पाँच मिनट टाइम फ्रेम का जो कॉमन लेवल है बीच वाला, उसके ऊपर इसकी क्लोजिंग होनी चाहिए, लेकिन प्रेशर अभी सेलर का मुझे दिख रहा है, तो देखते हैं अभी क्या होता है। तो eight second seven six <laughs> risky trade हो गया ये भी। चलो लास्ट टाइम पे, चलो लास्ट टाइम पे ये ट्रेड अपना भी हुआ, लेकिन देख सकते हो आप पाँच मिनट एक मिनट पहले लगा दिया मैंने, मुझे दो मिनट में लगाना था, लगाना चाहिए था मतलब, क्योंकि देख सकते हो अभी उसके ऊपर ही जा रही है कैंडल उस लेवल के हॉरिजॉन्टल लाइन के ऊपर। लेकिन चलो अपना ट्रेड भी हो गया, कोई इशू नहीं। एक ट्रेड और मैं आपके लिए लेता हूँ, अभी टाइम है मेरे पास एक मिनट का, क्योंकि कैंडल को दिक्कत हो रही है इसके नीचे आने में। तो इसकी क्लोजिंग पाँच मिनट के अकॉर्डिंग अभी भी मुझे लग रहा है कि उसके ऊपर ही होगी, हॉरिजॉन्टल लाइन के ऊपर। इसके लिए मैंने पाँच डॉलर का ट्रेड और ले लिया है। वेट करते हैं बाकी।
क्योंकि कैंडल को दिक्कत हो रही थी बार बार उसी के, उसी लेवल के आसपास आने के बाद। तो और साइड में मैंने देखा भी था एक बार बायर, दो बार, तीन बार, चार बार यहाँ से ले भी जा चुके हैं ऊपर। अभी नाइन्टी डॉलर है, देखते हैं ये फाइव हो जाएगा तो फिर अच्छा हो जाएगा, देखते हैं। चलो उसी के आसपास क्लोजिंग हुई, वीक के आसपास जहाँ पे हमारा लेवल है, तो ये ट्रेड भी अपना विन हो गया। तो दोस्तों इस तरह से बड़े Time Frame Pe कोशिश करो, उसका लेवल भी कुछ वर्क कर रहा है और ट्रेंड भी 95, तो 100 लगा ही देते हैं, देखते हैं। अभी एक मिनट में यहाँ से ऊपर जा सकती है मार्केट ना, तो चलो दूसरे चार्ट पे देखते हैं। यहाँ पे कुछ उतना खास नहीं है। चलो यहाँ पे अभी रेड कैंडल्स आ रही हैं मैक्सिमम पाँच मिनट में, और नीचे कुछ खास साइड में लेवल नहीं है, लेकिन वहाँ से एक बार मार्केट गई। चलो दूसरे चार्ट पे देख लेते हैं जहाँ पे कुछ अच्छा हमें दिख जाए। हाँ, क्योंकि ऐसे हर जगह ट्रेड करने लायक नहीं। यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हो ये कैंडल, एक मिनट में वेट करते हैं दोस्तों। यहीं पे मैं ट्रेड ले सकता हूँ एक मिनट Time Frame के अकॉर्डिंग, क्योंकि देख सकते हो ऊपर जो साइड में लेवल दिख रहा है ना, वहीं से कैंडल रिवर्स हुई थी एक बार मार्केट। तो छः डॉलर का ले लेते हैं कि हंड्रेड हो जाए, ठीक ना। तो वेट करिए, यहाँ से मैं डाउन के लिए जाना चाहूँगा, लेकिन एंट्री मुझे थोड़ा सा रिएक्शन इसका मैं देख लूँ। सेलर ने रिकवर किया, थोड़ा और ऊपर जाए तो मैं यहीं पे डाउन के लिए ले लूँगा। चलो चलो मैंने डाउन के लिए ले लिया। थोड़ा रिस्की है, कई लोगों को लगेगा, लेकिन ये एक तरह का प्राइस एक्शन है। जब तीस सेकंड के अंदर candle up down up down करती है ना, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, और जो पार्टी रिकवर करती है और आपको लेवल भी साइड में कहीं दिखता है ना, या किसी लेवल देखो यहाँ से टच करके यहाँ आई थी दो तीन रेड कैंडल नीचे, मतलब पूरा नीचे चली गई थी मार्केट, वहाँ से टच करके फिर इस लेवल से फिर आई एक कैंडल, तो दूसरी आनी थी वहीं से, मतलब सेलर का एरिया है समझो वो, क्योंकि बार बार उसी लेवल पे जब टच हो रहा है तो फिर सेलर वहाँ से इंटर कर रहे हैं। लेकिन एंट्री अपनी बहुत ख़राब हुई थी। तो चलो देख सकते हो ये ट्रेड अपना विन हो गया है। तो मेरे अकॉर्डिंग अब हंड्रेड लग गया होगा, तो देखो हंड्रेड हो गया है, तो अब ट्रेड करने की ज़रूरत नहीं। तो दोस्तों I hope आज के वीडियो से भी आपने कुछ सीखा होगा कि बड़े Time Frame Pe भी आप ट्रेड कर सकते हो। और बाकी मेरे वीआईपी में ज्वाइन होना है, एक सीरीज़ लेके मैं चल रहा हूँ, तीन चार दिन हो चुका है, मतलब अपना एक दिन एसएल गया है, एक दिन आ, बाकी सब अच्छा जा रहा है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।